Hydrogen hydrogen hydrogen, हाँ, इस बारे में बहुत सारी बातें हो रही है, लेकिन क्या हम जानते हैं कि हाइड्रोजन कारें भारतीय बाजार के लिए परफेक्ट ऑप्शन है या नहीं? लेकिन साथ ही ये भी समझना पड़ेगा कि कौन सी हाइड्रोजन कार पूरी दुनिया में मौजूद है। तो पूरी दुनिया में मौजूद है वह है ये toyota की Corolla Cross, और यह आती है हाइड्रोजन बेस्ड आईसी इंजन के साथ। ये टेक्नोलॉजी कितनी डिफरेंट है फ्यूल सेल से, यह तो समझेंगे, साथ ही समझेंगे कितना प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है और यह कब लॉन्च होगी। मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं Ask CarGuru. पहले कार दिखा लें, बातें तो हम करते ही रहेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में भी और कितनी इंपॉर्टेंट है हाइड्रोजन ये भी समझते हैं। शुरुआत करते हैं पहले लुक से। तो देखो, toyota के पास लुक हमेशा ही अच्छा रहा है, ऐसा लुक रहा है जो सबको पसंद आ जाता है, कोई नो नॉनसेंस डिजाइन वाला। अच्छा बोनट, इसमें भी चोंच की तरह से ये हिस्सा बाहर निकला हुआ है, अच्छा लग रहा है। यहाँ पर आपको बैज मिल रहा है, Toyota Corolla Cross है ये, और Corolla Cross का मतलब कोरोला जो हमारे यहाँ आती थी उसका क्रॉस बैक वर्जन है ये। यहाँ पर आपको हेडलैम्प मिलते हैं एलईडी प्रोजेक्टर के साथ में। नीचे फॉग लैम्प की जगह है लेकिन कोई फॉग लैम्प मौजूद नहीं है। फ्रंट में ग्रिल दे रखी गई है, बिल्कुल वैसे ही जैसे टिपिकल आईसी इंजन के साथ की जाती है, बिल्कुल वैसे ही ग्रिल यहाँ भी मौजूद है। ऊपर आपको रेडार के फंक्शंस के लिए कैमरा मिल जाता है और कुछ ऐसे फीचर्स जो मैं सोच रहा था कि इस सेगमेंट में आने चाहिए, मिसिंग दिख रहे हैं। चलिए और बात करते हैं। जैसे यहाँ पर आपको ORVM में कैमरा मिसिंग है, केवल इंडिकेटर दे रखा गया है। साथ ही आपको मिलते हैं 17 इंच के स्टील व्हील्स। हाँ, ये स्टील व्हील्स है जिन पर कवरिंग दे रखी गई है। साथ ही 215/60 प्रोफाइल्स के आपको टायर मिलते हैं। हिस्सा बहुत अच्छे से वाइट कलर में है। ये तो स्टिकर लगाए गए हैं स्पेशली ताकि आपको दूर से अट्रैक्ट किया जा सके और बताया जा सके कि यह डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज से बनाई हुई हाइड्रोजन फ्यूल कार है। अच्छी आपको स्कर्टिंग मिलती है और बहुत अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस। ओह my God, ये 220 से ऊपर होना चाहिए। फिट एंड फिनिश को लेकर थोड़ी बहुत शिकायतें हैं, लेकिन मुझे पता है कि यह एक प्रोजेक्ट कार है, एक्चुअल कार नहीं, और जब ये बिकने आएगी तब तक इसमें कई और छोटी-छोटी कमियों को दूर किया जा सकेगा। ओवरऑल मुझे अच्छा लग रहा है। डोर अगर हम इसके ओपन करते हैं तो रीजनेबल ओपन हो रहे हैं आगे के डोर, और पीछे के डोर भी हाँ हाँ रीजनेबल ओपन हो रहे हैं, यानी उतरने आने जाने में किसी तरह की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। रेयर प्रोफाइल की बात की जाए तो शार्क फिन एंटीना, स्पॉइलर के नाम पर छोटा सा स्कूप, यहाँ पर ऑटो जेट, डिफॉगर, वाइपर मौजूद है, toyota की बेजिंग और टेल लैम्प अच्छे लग रहे हैं। ये छोटा सा डिजाइन एलिमेंट अलग से दे रखा गया है, पता नहीं कितना सर्वाइविंग के लिए सही है या नहीं। यहाँ पर पार्किंग सेंसर्स भी मौजूद है, बिल्कुल टिपिकल स्टाइल है। नीचे आपको एग्जॉस्ट टेल पाइप है जिससे एक्चुअल में कोई काला धुआं नहीं निकलता है, ये बिल्कुल साफ सुथरा यहाँ से निकलता है पानी। कैसे बताऊंगा आपको वो भी साथ में। और यहाँ पर मिलता है आपको बूट स्पेस। हालांकि इस बूट स्पेस को डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस से दिखाया गया है, जिसमें कि hydrogen के सिलेंडर्स लगे हुए हैं और आप इनको देख के चौंकेंगे कि यह कैसे। हालांकि इसके ऊपर आप सामान कैरी कर सकते हैं। लगभग ये साढ़े चार सौ से लेकर पाँच सौ लीटर का बूट स्पेस कहा जाएगा और यहाँ पर जगह काफ़ी है, आप इस पर आसानी से तीन सूटकेस कैरी कर सकते हैं दो बैग के साथ, यानी जगह बहुत ज़्यादा है। Hydrogen फ्यूल फिल होने के बावजूद टैंक। इंजन की बात की जाए तो आपको मिलता है 1.6 लीटर का, हाँ काफ़ी बड़ी साइज़ का, लेकिन थ्री सिलेंडर का यह इंजन है जो कि hydrogen फ्यूल से चलता है। इस पर दो टैंक मिलते हैं आपको फ्यूल भरने के लिए, जिनमें काफ़ी रीजनेबल साइज़ की hydrogen आ जाएगी और आप ऑलमोस्ट 600 टू 1000 किलोमीटर तक पीस ऑफ माइंडली इसे चला पाएंगे। ध्यान से देखा जाए तो इस इंजन में कोई भी कनेक्शंस नहीं है, ना तो hydrogen आ रही है, ना ही स्पार्क प्लग के कनेक्शन है। एक्चुअली यह एक डमी इंजन है। Hydrogen पर अभी toyota काम करना शुरू की है और hydrogen के साथ सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि उसके इंजन बड़े होते हैं और इसी वजह से यहाँ पर थ्री सिलेंडर दिया गया 1.6 के साथ में, यानी hydrogen को जलने के लिए बड़ा चैम्बर चाहिए और वह चैम्बर देना मजबूरी है कंपनी की। दूसरा, चूंकि कनेक्शन नहीं है तो इस कार को चला नहीं सकते, ये सिर्फ डमी और डेमो पर्पस के लिए डिजाइन करके दिखाई गई है। अभी toyota काम करना शुरू की है और होपफुली अगले कुछ सालों के बाद वह hydrogen IC engine based कारें दे सके। फ्यूल सेल के बारे में जानना है, जिससे कि ऑलरेडी कारें लॉन्च हो रही हैं जैसे कि mirai, तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। यह कितनी पावर देगा इसके बारे में कंपनी ने खुलासा नहीं किया इवन अपने ब्रोचर में, यानी ये अभी भी अंडर डेवलपिंग कंडीशंस में है और जब इसकी पावर फिगर एग्जैक्ट हो जाएंगी, जब वह प्रॉपर टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी, तब कंपनी इसको लॉन्च करने के बारे में दुनिया में सोचेगी। यानी अभी कहीं भी यह कार लॉन्च नहीं हुई है। रीजन, hydrogen पर अभी काम बहुत बाकी है। Hydrogen फ्यूल वाली कार में अगर एक नई चीज़ आपको दिखाऊं तो वो ये कि नीचे एक पैर के पास पैडल दे रखा गया है जो इस कार को बार बार पुश करके स्टार्टिंग सेटअप देता है। यानी अगर आप कार को बीच में कहीं रोक लेते हैं तो यह बंद हो सक जाती है, तो आप इसे पुश बटन से नीचे पैर के पास ही स्टार्ट कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे जैसे यहाँ पे होता है। वो पैर पे दे रखा गया है जो इस पैर से आपको ऑपरेट करना है। बाकी के लिए यहाँ पर एक्सीलेटर ब्रेक दे रखे गए हैं और ये ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ में है। यहाँ पर वही USB port, normal system, normal यहाँ पर सात इंच की इंफोटेनमेंट सिस्टम मौजूद है और वही बेसिक फीचर्स के साथ में, कोई ऐसा खास नहीं। यहाँ पर एसी के कंट्रोल, क्लाइमेट कंट्रोल के ऑप्शंस मिलते हैं। इधर आपको electronic parking brake with auto hold, यहाँ पर आपको दो कप होल्डर्स, यहाँ पर थोड़ी सी जगह है, साथ ही आपको एक यूएसबी पोर्ट और एक ट्वेल्व वोल्ट सॉकेट मिल जाता है।
यहाँ पर गियर को लॉक करने का ऑप्शन दे रखा गया है, सामने ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने का और एक पावर बटन दे रखा गया है डिस्प्ले पर्पज़ के लिए। स्टीयरिंग लेदर रैप्ड है, बिल्कुल बेसिक क्वालिटी प्लास्टिक से बना हुआ है। यहाँ पर आपको ऑप्शंस दे रखे गए स्पेशली क्रूज कंट्रोल वाले फंक्शन से रिलेटेड, और यहाँ पर आपको इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल दे रखे गए। बिल्कुल बेसिक, बिल्कुल बिल्कुल वाला बेसिक जैसे वैगन are में आता है, बिल्कुल उसी स्टैंडर्ड का यहाँ पे एनालॉग मीटर दे रखा गया है 180 किलोमीटर के लिए, एक टैकोमीटर दे रखा गया है, इधर साइड में एक छोटी सी एमआईडी दे रखी गई है। यहाँ पर आपको I R V M, वो भी डे नाइट के ऑप्शन, ब्लैक कलर का इंटीरियर, वो भी बिल्कुल सस्ती वाली क्वालिटी के साथ है। मतलब एक बेसिक कार है ये, पर कोरोला को पूरे वर्ल्ड वाइज सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार कहा जाता है, जिसमें ये उसका हैच वर्जन है। सीटें हालांकि बहुत कंफर्टेबल है, बहुत अच्छी क्वालिटी की बूस्टिंग दे रखी गई है, अंडर थाई भी बहुत अच्छा है, हेडरेस्ट भी बिल्कुल परफेक्ट है, हर चीज़ परफेक्ट है। यहाँ क्वालिटी भी अच्छी यूज की गई है, बस सब प्लास्टिक ही थोड़ा सा सस्ता रखा गया है ताकि कीमत कम रखी जा सके। ग्लो बॉक्स यहाँ पे सॉफ्ट डाउन है, इसमें जगह भी ठीक है, मुझे उसको लेके भी शिकायत नहीं। ओवरऑल प्लास्टिक क्वालिटी भले अच्छी ना हो, मटेरियल की क्वालिटी उतनी अच्छी ना हो, फिट फिनिश बहुत अच्छी ना हो, लेकिन सीटें बड़ी कंफर्टेबल हैं और फील थोड़ा सा स्टीयरिंग को देख के थोड़ा उदास होता ही है हिस्से को देख के, बाकी ऐसी कोई बड़ी कंप्लेन नहीं है। लेकिन हाँ, प्राइस एक मायने रखती है, वो बताऊंगा वीडियो के अंत में। ये सीट फुल्ली बैकवर्ड है और जगह अच्छी खासी यहाँ भी मौजूद है, मुझे उसमें कोई शिकायत नहीं है, मैं ये कह सकता हूँ जगह को लेकर कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर एक मोबाइल रखने की जगह बनी हुई है, एक कप होल्डर यहाँ पे डोर पे दे रखा गया है और पावर विंडो के बटन के साथ सब कुछ ब्लैक है। यहाँ पर एक छोटी सी केबिन लाइट मौजूद है और यहाँ पर आपको डेमोन्स्ट्रेशन के लिए कंपनी ने एक टैंक दिखाया है और एक टैंक यहाँ, एक टैंक पीछे, इस तरह से पूरी कार में दो टैंक दे रखे गए हैं। और मैं इस समय एक टैंक की, hydrogen टैंक के ऊपर बैठा हूँ। परेशान मत होइए, बहुत मजबूत बनाए जाते हैं ये टैंक ताकि आपको किसी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े और रिस्क ना रहे। हालांकि hydrogen बहुत ज़्यादा डेंजरस फ्यूल है, लेकिन फिर भी इतने बेहतरीन ढंग से इसे फाइबर्स के साथ बनाया जाता है कि यह एक्चुअल में लोहे के टैंक से ज़्यादा सेफ होता है, ज़्यादा मजबूत होता है और इसीलिए ये टैंक बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, इंजन से ज़्यादा टैंक महंगे होते हैं और यही रीज़न है कि ये कारें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महंगी हो जाती है। मगर यह भी सच है कि hydrogen का अगर ग्रीन प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाए, ग्रीन प्रोडक्शन मेरे वर्ड का सही मतलब निकालिएगा, ग्रीन प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाए तो hydrogen अच्छे फ्यूल में गिना जाता है। लेकिन ग्रीन प्रोडक्शन के लिए भी बहुत सारा कार्बन उत्सर्ज हो जाता है, जो समस्या बहुत बड़ी है। बिजली से ही hydrogen बन रही है, यानी बिजली फिर भी खर्च हो रही है, तो फ़ायदा क्या? hydrogen कोई एक ऐसा तरीका होना चाहिए जो प्रैक्टिकली कम कीमत में कम पॉल्यूशन के साथ इकट्ठा की जा सके, तो बात बन सकती है।
और स्पेस बहुत अच्छा, पीछे की सीटें कंफर्टेबल है और मैं हाइड्रोजन टैंक के ऊपर बैठ के थोड़ा गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ कि आसान नहीं होता है कि आपको पता हो कि आप हाइड्रोजन के ऊपर बैठे हुए हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट की। हाइड्रोजन फ्यूल के बारे में बहुत सारी बातें हो। हाइड्रोजन पर दो तरह की टेक्नोलॉजी सारी दुनिया में जानी जाती है। एक तो है हाइड्रोजन फ्यूल सेल, जो कि एक्चुअल में हाइड्रोजन से बिजली बनाते हैं, जिससे कि कार की बैटरी को चार्ज किया जाता है, उस बैटरी से कार चलाई जाती है। टेक्निकली उसे हम Electric कार कहेंगे, वो हाइड्रोजन फ्यूल सेल कार कहलाती है। यानी वहाँ पर हाइड्रोजन सिर्फ बिजली बनाने का काम आता है, कार चलाने का नहीं। मगर यह डिफरेंट है, यह hydrogen as a fuel use कर रही है। फ्यूल के तौर पर क्या कहा जाए कि हाइड्रोजन सीधे ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके एनर्जी पैदा करती है और उस एनर्जी से डायरेक्ट कार चलाई जाती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे पेट्रोल ऑक्सीजन के साथ मर्ज करके बर्न की जाती है और उससे एनर्जी पैदा करके पेट्रोल कार चलाई जाती है, बिल्कुल सिमिलर प्रोसीजर यहाँ भी इस्तेमाल होता है। तो फिर अब तक इतना इंतजार क्यों करना पड़ा? हाइड्रोजन के साथ बहुत से रिस्क फैक्टर शामिल होते हैं, अवेलेबिलिटी के फैक्टर शामिल होते हैं और शायद यही रीजन है कि दुनिया में किसी कंपनी की हिम्मत नहीं पड़ी हाइड्रोजन फ्यूल वाली आईसी इंजन बेस्ड कार बनाने की। दूसरी चीज़, हाइड्रोजन फ्यूल के साथ आपको बड़े इंजन की ज़रूरत पड़ती है, छोटे साइज़ के इंजन उतने कारगर नहीं हो सकते हैं और इसीलिए इसमें 1.6 इंजन का इस्तेमाल किया गया है। 1.2 भी चला सकता है इस कार को, मगर नहीं, 1.6 का इस्तेमाल किया गया, वो भी 3 सिलेंडर के साथ, ताकि ज़्यादा जगह मिल सके बर्न होने के लिए। टेक्निकली बहुत सारी चीज़ें जाननी जरूरी होती है। हवा बाजी तो सब लोग कर लेते हैं, हाइड्रोजन आएगा ये होगा, लेकिन कितना आसान है इसे समझना पड़ेगा। आपको बुक्स पढ़नी चाहिए, वही नॉलेज देती हैं। यूट्यूब की वीडियो से नॉलेज नहीं मिलेगी। हम सिर्फ आपको एक छोटा सा पॉइंट देते हैं ताकि आपको जो इन्फॉर्मेशन आपके पास है उससे बढ़ोतरी हो जाए। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी लिखिएगा। इसकी प्राइसिंग का अनुमान आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये इसकी अनुमानित कीमत 30 लाख रुपए से शुरू होकर 45 लाख रुपीस तक जा सकती है। मेरे हिसाब से हाइड्रोजन फ्यूल के लिए यह कम ही कीमत मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ टेक्नोलॉजी पर अरबों रुपए खर्च हो चुके हैं और अभी तक एक भी कार बन नहीं पाई है, यानी आरओआई नहीं है। एक बिजनेस स्टडी करने वाला व्यक्ति समझ सकता है कि कितना मुश्किल है इस सिस्टम को लंबे समय पर लेके आना। आपकी ओपिनियन लिखिएगा सराखों पर, यह भी लिखिएगा आप कितने उम्मीदरत हैं हाइड्रोजन कार को लेकर। अच्छा लगेगा। फेसबुक पे देखा तो मेरे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो करना ना भूलिए। यूट्यूब पे देखा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में दी हुई नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलिएगा। मुलाकात होगी ऐसे ही शानदार वीडियो के साथ। देखते रहिए Ask CarGuru.